नमस्कार मित्रों मैं निरज कुमार्तिवार आपका निरड़ा एकेडमी के ऑनलाइन क्लास में आर्दिक सौगत करते हूँ जैसा कि हम सभी जानते हैं कि निरड़ा एकेडमी प्रयागराज की वेस्ट कोचिंगों में से एक है और हम लगातार आपको ऑनलाइन एड्मिशन ऑन खंड सिच्छा अधिकारी का भी हमारे कोचिंग के द्वारा आनलाइन बैज क्या जा रहा है तो हम ओनलाइन एड्मिशन कैसे लें उनलाइन एड्मिशन लेने के बाद उसको कैसे देखें और सारी जानकारी ओनलाइन क्लास से निरड़ा एकेडमी से रिलेटेट जितनी भी जानकारी है हम आपको बहुत कम समय में इस वीडियो के माद्यम से बता देते हैं सबसे पहले मित्रों क्या करना है आप देखें आपको Google पे www.neraacademy.com जो की हमारी step by step मैं आपको अभी process computer पे internet के माद्यम से बताऊंगा और आप उन सारे step को ध्यान बुरुवक देखिएगा ताकि आपको कभी भी समस्या online class ले में, online class रजिस्टर करने में कभी कोई भी समस्या उत्पन्न ना हो तो मित्रों सबसे पहले चोटी सी जानकारी coaching से और भी देख ल 800-9638204 पे जैसे current time में हमारा batch BEO का चल रहा है तो आप इस नंबर पे BEO एडिशन लिखके टाइप करके message भेज देंगे WhatsApp तो आप BEO से related हमारी coaching की जो भी process है तो आप message कर दिया जाएगा इनके अलामा अगर और भी कोई course की जानकारी कोई batch की जानकारी लेनी है तो 9473881283 इस coaching का यह हमारा number है तो आप इस पे जानकारी ले सकते हैं अभी जो ऐसा मैंने आपको बचा है नया batch online admission के लिए खंड तिच्छा दिकारी का जो batch start किया जा रहा है वो दो जनवरी 2020 से start हो जाएगा station और online classes दोनों दो ताइक से ही start हो जाएंगे तो आप जल्दी से जल्दी अपने online admission लेके अपने course complete करिए और अपने भविस को सुरचित करिए इसकी online fees जो रखी गई है 3000 रूपीज यानि की 3000 रूपए मात्र इस खंड सिच्छा आधिकारी पोश की जो online fees है वो 3000 र वहां पर आप जाके और भी जो जानकारी वहां से लेखते हैं हमारा एक telegram channel भी है telegram पर आप जाके trade academy प्रयागराज type करके सर्च करके और हमें हमारे group को वहां से joint कर सकते हैं ताकि इस परिछा के अलावा अन्य परिछा में जो भी आपको सूचना हैं और भी जानकारियां है कुछ tips हैं वह आपको लगातार मिलते रहे हैं चलिए मित्रों जैसा कि मैंने आप से कहा कि बहुत कम समय में हमको आपको सारी जानकारी देनी है उसके बाद हम क्या करते हैं अब देखे कि computer में हम one by one कैसे google पे इस website को इस URL को type करेंगे और हम क्या process apply करेंगे अपना आएए च गूगल का front page गूगल के अलामा याहू या किसी भी आप सर्च इंजन या ब्राउजर पे जाके आप इस URL को type कर सकते हैं जैसे कि हमने लिखा www.nirnayacademy.com nirnayacademy.com जैसे आपने टाइप किया देखा कि हमारे coaching का website open हो गया और अभी आप announcement में जाएंगे तो जिस प्रकार की नई बैच है जैसे अभी खंड से इच्छा अधिकारी का नया बैच चल रहा है तो उसको आपको जानकरी जी जा रही है या आपको announcement में है जैसे यूपी state, state, state या अन्य कोई भी जानकरी आपका आएगी तो आपको announcement वाले page पर मिल जाएगी हमारे सारे website में आप देखेंगे तो कई सारे आपको अलग-अलग window बने वे हैं, home page है, आपका about us है, courses है, live classes है, notes आपको खरीदने है, contact us है, तो आपको online admission लेना है तो सबसे पहले आप live class में जाएगे, live class में जैसे ही जाएगे, आपके पास एक नई window open हो जाएगी, जिसमें login form और register form, दो आपको options दिख रहे हैं, पहला मित्रो क्या login form, login form उनके लिए है, जिनको ID और password generate हो चुका है, या मिल चुका है, या तो संस्था के द्वारा मिल गया है, या तो उन्होंने पहले से ही login कर लिया है, दूसरा जो नए बच्चे हैं, जो admission online लेना चाहते हैं, जैसे इलहाबाद के बाहर है, या कहीं पे भी है, उनको नया register करना है, और ID password लेना है, तो register form पे हम click करेंगे, तो register form पे हमने click किया, तो कुछ आपको यहाँ पे field मिलेंगी, कुछ जानकारिय आपको यहाँ पे देनी है, तो जैसे कुछ जनकारिय में आप one by one हम देखेंगे, तो अपनी जानकारिय हैं वैसे field करते रहेंगे, पहला, जैसे कि हमने देखा कि आपसे नाम पूछा है, तो हमने नाम में लिख दिया, निरने Academy, phone number, phone number आप अपना type करेंगे, और याद रख create नहीं किये जा सकते हैं, दो लोगों को login पास्फट नहीं मिल सकता है, हमने देखा, mobile number दिया, mobile number जैसे कि हमने यहाँ पे 9455682043 दिया है, email ID हम देख रहे है, email ID भी हमने अपना type किया जैसे, यहाँ पे देखिए, विरेंद्र, हमारा ना, विरेंद्रमारिया91 at the rate gmail.com, यहा आपको चूज करना है, जैसे यहाँ पे 18, 12, 12, 19, हमने एक date of birth चूज के लिया, पास्वर्ड में आपको पास्वर्ड अपना बनाएंगे, पास्वर्ड आप अपने से कुछ भी बना सकते है, दुबारा confirm password option आगया, confirm कर दीजिए password, same password होना चाहिए, password mismatch नहीं होना चाहिए, address, निड़ा एकडमी, प्रयाग राज, और security code में आपको option दिया है, 4 into 4, इसका मतलब 16 होगा, 16 आप type करके register कर लिजे, बित्रो जैसे ही register करेंगे, आप देखे, आपका एक account open हो गया, लिखा हुआ है निड़ा एकडमी, और आपके पास एक window open हो गई, विंडो में आप देख जितनी भी classes हैं, Hindi की, Math की, परियावरण की, English की, और जितनी भी अन्य classes हैं, वो invisible पी आप मिल रही है, अब मित्रो आपको इसमें कौन सा course जोईन करना है, जैसे माल लिजे हमको UPTate का course जोईन करना है, तो आपके पास लिखा हुआ है, UPTate टोटल वीडियो दिखा रहा है और पंद्रह सो रुपया, तो आपने by now पे क्लिक किया, तो देखे, एक नया window ओपन होके आ गया है, और उपर लिखा हुआ है, आपको कितना पे करना है, पंद्रह सो रुपया, नेड़ा एकेडमी का, यह page है आपका, आपका देखिए mobile नंबर और आपका email ID उपर सो कर रहा है, अब आपको payment option है, payment option में आपके पास कई सारे option है, पहला देखे, bank का net banking option है, आप net banking जिसे online banking आप कहते हैं, उससे भी payment कर सकते हैं, दूसरा माद्या में card का, आप debit card, credit card, किसी bank का, जैसे SBI, PNB, HDFC, ICCI, किसी भी bank का debit या credit card यूज करके, उसकी सारी information देके भी payment कर सकते हैं, तीसरा है, UPI के माद्याम से, जो कि हम लोग जानते हैं, UPI payment gateway से भी दे सकते हैं, तीसरा आखरी जो हमारा है, wallet है, Patreon के माद्याम से, phone pay के माद्याम से, free charge, या Google पे, अन्य कोई भी जो options हैं, आप इनके बारा payment complete करके, pay now का option देंगे, जैसे आप pay now पे click करेंगे, आप अपने स successful transaction का एक receipt generate होके आ जाएगा, और आपने देखा कि पहले ही register form में अपना ID और password आपने बनाया है, याद रखेंगा मित्रों, ID आपकी जोगी by default mobile number होगी, और password जो भी आपने बनाया है, वही होगा, password जो आपने register form के दारान बनाया था, तो उसको आप अपने साथ लिक की रख रखेंगे, register करने के पाद आपको ID और password मिल गया, अब दुबारा आप live class में जाके, फिर अपना ID यानि की mobile number इंटर के, जैसे हमारा अभी ID था 9455 और password जैसे हमने अपना password open किया, यहाँ पे login करेंगे, तो जो यहाँ पे page आपको दिखाएगा भी by now, क्योंकि हमने भी यहाँ पे आपको click to view का option देने लगेगा, वित्रो इसको भी हम आपको दिखा देते हैं, एक मिनट देख लीजिए इसको भी, कैसे आपको आगे video दिखाना है, तो देखें, यहाँ पे click to view का option आ रहा है, यहाँ पे आपको कई साथ, dashboard, online class, notes, my purchased video, my purchased notes और transaction, transaction में आपको देखें, ऐसी receipt आपको मिल जाएगी क्या है, my purchased notes में आपको, हमने जो notes खरीदें, वो आपको दिखाई देगा, my purchased video में हमने इतने video खरीद रखें, इसलिए इसमें हमें इतना video आपको click to view का option आप click to view पे click करेंगे, फिर देखें, आपको कई सारे, Hindi, English, Monovigyan, Sanskrit, Math, जो भी आपके related subject रहेंगे, वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी, और आप इनको click करेंगे, जैसे math पे जाके click किया, math का lecture one click किया, तो आपके पास ऐसी window बन के आजाएगी, औ इसको आप बंद कर देंगे, फिर मित्रो, ये तो पुरा का पूरा option आपको कैसे हम चालू करें, और आप यहाँ पे logout करने का option यहाँ पे है, change password करने का option है, और आपकी किस date पर register, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पे सिवधा इसके उपलब्द के रह हैं, तो हम लोगों ने एक माध्यम बैंक के द्वार रखा है, आप बैंक में जाके, निर्डए एकेडमी के, बैंक में जाके, आप क्या करेंगे, अपना पैसा 3000, आप ट्रांसफर करेंगे, खंड सिच्छा अधिकरी के लिए, अलग अलग कुर्स के लिए, अलग अलग फीस आपको पेड़नी है, तो आप, जैसे कि हमारी, कोचिंग का जो हमारा नाम है, नेम, निर्डए एकेडमी, यहाँ पे क्या लिखेंगे, निर्डए एकेडमी, निर्डए एकेडमी, बैंक का नाम इलहबाद बैंक, ब्रांच अलापुर प्रयागराज, एकाउंट नंबर, एकाउंट नंबर फिल करते हैं, बहुत ध्यान से, देखेगा, 5046-9850-588, IFSC code AALL-AGO-213323, बित्रो IFSC code और एकाउंट नंबर भरने में बहुती साफधानी बरतीएगा, ब्रांच code 33323, तो आप अगर किसी भी समस्या से, आप ओनलाइन एडमीशन रजिस्टर नहीं कर पा रहे हैं, तो आप हम यह नंबर जो है, आपका यह एकाउंट नंबर पे जाक आप किसी भी बैंक द्वारा हमारे बैंक एकाउंट में पैसा ट्रांसर रहे हैं, और जो उसकी रिसेप्ट होगी, वो आप किसी वाटसप नंबर पे आप अपने नाम के साथ भेज दिएगा, तो आपका एकाउंट हमारी संस्था द्वारा बना दिया जाएगा, और आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड का उपयोग करके आप वीडियो देख सकते हैं, तो इसको बहुत आसानी से आप देख सकते हैं, तो मित्रो याद रखेगा, या तो आप फोन पे, गूगल पे, किसी भी पेटियम किसी भी वालेट का यूज़ करके, किसी भी UPI का यूज़ करके बेजते हैं, तो आप एकाउट नमबर और ये चीज़ें ध्यान रखेगा, कि इसको आप गलती ना करें, और इस नमबर पे वाट्सप जरूर करिएगा, तभी आपका ID और पासवर्ड बन जाएगा, मित्रो, आप वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी समस्य होते हैं, आप हमें कमेंट जरूर कर दीजेगा, कोई भी समस्या का समाधान आपको इस वाट्सप नमबर पे मिल जाएगा, आप अपनी प्रॉब्लम इसी वाट्सप नमबर पे सेर करिएगा, कोई अन्य जानकारी के आप इस नमबर पे कॉल कर सकते हैं, तो ये आपको एक पे शुड़ी सी जानकारी थी कैसे आपको कास जोईन करना है, धन्य वाट्समितरों